भाई साहब, खुद को बेचारा मत बनाओ, सच कह रहा हूं। अगर मुझे अपना भाई छोटा बड़ा जो भी मानते हो, दोस्त मानते हो, तो इस बात को कहीं पे नोट कर लो। खुद को खुद की नज़र में बेचारा, लाचार, गरीब, कमज़ोर, weak, sensitive, sir I am an emotional fool, मुझे प्रैक्टिकल बनना है। तुम इमोशनल फूल नहीं हो, नहीं हो। जिस व्यक्ति ने एटलीस्ट एड्रेस किया है कि हाँ मुझे दिक्कत है, मुझे लगता है कि मेरे अंदर इमोशनल मैच्योरिटी नहीं है, कोई बात नहीं ब्रो, वो तुम्हारी पर्सनालिटी है। अब ये समझो कि इस चीज़ में स्टेबिलिटी कैसे लेके आ सकते हैं। इमोशंस गायब नहीं हो जाएंगे, इमोशंस मेरे अंदर भी है, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा थोड़ा सा लॉजिक ओवर पावर करता है उस चीज़ को। सो, मेरे इमोशंस भी कहीं ना कहीं सही डायरेक्शन में जाते हैं कि हाँ मैं कहीं पे न्यौछावर नहीं हो जाता हूँ, समझता हूँ कि हाँ भाई दिमाग से हम स्टेबल हैं, पैदल नहीं है। सो स्टेबल, ठंडे दिमाग से कभी भी कहीं पर भी तुम खुद के दिमाग को क्या हो रहा है यार, क्या हो रहा है भाई, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, वो शांत हो जा भाई, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। अगर आपको ज़रूरत है तो खुद की खुद की मैच्योरिटी की ज़रूरत है, डिसिप्लिन की ज़रूरत है, ड्रामेबाजी की ज़रूरत नहीं है। मुझे खुशी नहीं मिलती, खुशी नहीं मिलेगी। I don't thrive on happiness, मुझे हैप्पीनेस से फर्क ही नहीं पड़ता भाई। मैं कोई सड़ा हुआ व्यक्ति नहीं, मुझसे रियल लाइफ में मिलोगे ना मुझसे, तुमको मुझसे बढ़िया इंसान मैं नहीं मानता हूं कि मिलेगा। बात करने में, घूमने फिरने में, पचास तरह के मजे करते हैं भैया हम लाइफ में। सड़ी हुई जिंदगी मुझे पसंद ही नहीं है, मेरी बात करूं तो। आपको लगता होगा कि ये यार इतनी हार्श बातें करता है यार, इतने गुस्से में रहता है, जिंदगी में भी ऐसे सड़ी हुई जिंदगी जीता होगा। नहीं ब्रो, ये तुम्हारा एंटिसिपेशन, तो तुम्हारा अजम्पशन है ये। तुमको लगता है जो हंस हंस के बात कर रहे हैं वही है खुश, नहीं है खुश, ये अजम्पशन है और कुछ नहीं है। मैं जैसा हूं वैसा ही दिखाता हूं, वैसी ही बात करता हूं, इसीलिए मेरे दिमाग में क्लैरिटी रहती है भैया। तो रियल लाइफ में मुझे इतनी कोई बड़ी बड़ी तकलीफें परेशान नहीं करती। मैं बहुत ज़्यादा ओवर कमिट नहीं कर रहा हूँ। हाँ भैया, तकलीफें परेशान हर किसी को करती है, बट कैसे निकालते हो वो attitude towards solving your problems. मेरा ये एटीट्यूड मुझे लगता है बहुत हेल्प करता है भैया। मैं इसीलिए इस चीज़ को बहुत ज़्यादा आप लोगों को भी कहता हूँ कि समझो, थोड़े से खुले दिमाग से चिल रहो चीज़ों को लेकर कि हाँ यार ठीक है भाई, क्या है यार, हो जाएगा, चलो हटाओ हटाओ, कर लेंगे, चिंता मत करो, हमारी चिंता मत करो, हम कर लेंगे भैया।
ठीक है, हमको रत्ती भर की कोई तकलीफ आके खड़ी रहेगी लेकिन छुएगी नहीं। क्यों? क्योंकि हम उस तकलीफ को एंटरटेन करते ही नहीं है भैया। ये एरोगेंस नहीं है, ये कुछ अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस है जो आपको स्ट्रेस फ्री जिंदगी जीने के लिए ज़रूरी है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि स्ट्रेस एलिमिनेट हो जाएगा, पीसफुल सरीन लाइफ जियोगे, ऐसा कभी नहीं होता। I thrive on better problems to solve. मुझे मज़ा आता है प्रॉब्लम्स में भी, क्योंकि मैं खुद को टेस्ट करता हूँ हर एक चीज़ में। हाँ चलो आओ, तुम तो बहुत बड़ा चैलेंजेस करते हो ना ऑडियंस के सामने, लोगों को ज्ञानबाजी करते हो, चलो अभी खुद को निकालो इस प्रॉब्लम से। मैं इस तरीके से खुद को चैलेंज करता हूँ एक एक चीज़ के लिए, इसलिए मुझे मज़ा आता है। समझने वाली बात है मेरे दोस्त। सो ओवरऑल आपका एटीट्यूड क्या है इन चीज छोटी मोटी छिछोरी प्रॉब्लम्स को लेके? छोटी मोटी, मैं मैं हर एक प्रॉब्लम को यही मानता हूँ, ये छोटी मोटी छिछोरी प्रॉब्लम्स है भैया, मुझे ये असर ही नहीं करती, क्या करूँ मैं, क्या करूँ बताओ, असर ही नहीं कर रही तो क्या करूँ? <laughs> ये प्रॉब्लम्स असर ही नहीं कर रही मुझे, क्या कर सकते हैं अभी? हाँ छोटा मोटा टेंशन देगी, छोटा मोटा स्ट्रेस देगी, छोटी मोटी थोड़ा हो सकता है कि हेडेक होगा वगैरह वगैरह, उसके बाद क्या होगा भाई, तुम निकाल लोगे खुद को, कोई ज़िंदगी पर सड़ता नहीं है प्रॉब्लम्स में।